नमस्कार रादाप आप देखरें ओन रिकॉर्ड मीरा भाइंदर शहर में कोरोना के बढ़ते हुए प्रारुदभाव को देखते हुए मनपा परशासन नए नियम बना रही है और नियमों का पालन करने के लिए पुलिस मुस्तेजी से रास्तों पर उतर कर काम करते भी दिखा हिस्थानी आप देख सकते हैं मेरे पीछे के हर आने जाने वाले जो लोग है उनको यहां पर पकड़के उनका स्वैप सेंपल लिया जा रहा है उनका एंटिजन टेस्ट किया जा रहा है और जगा पर ही उन्हें 10 मिनिट के अंदर पुलिस की मदद से हिस्थानी समास्योगो की मदद से उस वेक्ति को उस युवा को अपनी रिपोर्ट दी जा रही है जिसके चलते यहां पर जो लोग बिलावजा भटक रहे है उत्तन में अब उन्हें एक सबक मिलेगा उन्हें एक सीख मिलेगी के रास्ते पर निकलेगे तो उनका टेस्ट हो नहीं और जब पॉजि यहर मोई-पार नहीं जो गाईडलाइस दिये हैं कि वो गाईडलाइस का पूरा पालन होना बहुत जरूरी है अपने देश में कुरोना बहुत जवर से पहल रहा है लोगों को आवेर्नेस करना बहुत ज़रूरी है इसके लिए शेरे पर मास्क होना चाहिएे सोशल होना चाहिए और चेरे पे मास लगाना चाहिए तो इसलिए हम लोग भी जो अभी मिरा बाहिंदर महानगर पालिका ने जो नया जो रूस लागू किया है कि सुबह साथ बज़े से उपेर को ग्यारा बज़े तक जो असेंशल सर्विसेस हैं खुली रहेंगी उसका पालन करना बहुत ज़रे और जो लोग रास्ते पे बिना वह जब घुम रहे हैं उनका भी हम एंटीजन टेस्ट कर रहे हैं आज सुबह भी हमने जो सब्जी मार्केट में जो जितने भी विक्रेता थे उनका एंटीजन टेस्ट किया उसमें से एक आलू और पैज बेचने वाला पॉज है कि कारवाई हमारे हां जब तक लॉकडाउन रहेगा तब तक जारी रहे हैं यह थे उत्तन पुलिस स्टेशन के प्रशांत लांगे जिनका मानना है कि बिला वजा रास्ते पर भटकने वाले जो युवा है जो लोग है उनका एंटेजन टेस्ट किया जाता है तो एक तरह स जिस तरह से चेकिंग करके एंटेजन टेस्ट किया जा रहा है और जिन लोगों के पास में मास्क नहीं है या उनके मास्क खराब हुए है उन लोगों को पुलिस अपनी तरफ से मास्क दे रही है उत्तन का ये पैटन कैसा देखते है यहां पर जिन लोगों ने टेस्ट किया आपको लगता है उस सभी मना से देखे लिग यहां जा करते लें दिंगें लिग तो आपको कि इस है एख लगता है आपको कि इस कारोई के चलते करोना के मरीमेरीदों की संखे भी कम होते पर और कावुछ आपने पूरा नहीं ईड़ा शाह से उसको कि बाखी सब तो तो दिक्कत हो गई ओगा विल लोग के से busy dao कि घर पर बैठनाज़ना चीश है ज़रूती, जरूरत की कुछ इस लोग काम से समझ में आया लेकिन वह तो तो सर उनको तो पकड़ के फिर अंधर ही करना चीए उसमें तो वह तो सही है उनके आप एक्षन लेना चीज है यह पुलिस की करप दें जो कारोई के जारी है क्या यह कारोई सही है आपको लगता है। बिल्कुल सही है कि और पिजो ऐसे गुमते जिसको कोरोना भी है वो गुम रहा है वो यह इसके लिए यह मालूम पड़ रहा चाहिए ना कि वह इसे कुम रहे तो इसको यह पॉजिटिव दूसरों को सकता है वह सबसे यह सई यह पैटन जो है उत्तन पैटन यह पुरे मेरा वाइनदा शहर में भी होना चाहिए सबी पुलिस थानों ने यह कारवई करना चाहिए बिल्कुल होना चाहिए बिल्कुल होना चाहिए पुलिस यह कारवई कर रही है क्या यह कारवई जरूरी लगता है जरूरी है सर बिल्कु पुलिस की इस कारवाई का साथ देते हुए इस्थान्य समाच सिविका फिलडा मोराइज भी पुलिस के कंदे से कंदा मिलाकर खड़ी हुई है वो हमारे साथ में हम उन्से बात करते हैं मैडम, पुलिस यहाँ पर जो तरीका अपना ही है भीड़ पर काबू पाने के लिए और कोरोना पर काबू पाने के लिए कैसा देखते हैं आप। से भी बात हुई थी मगर इस बर कमिशनरेट आने के बाद और हमारे सीनियर पी आई जो प्रशांद लांगे सर है और जो अंदारे साब एपी आई उनके जो माधियन से काम हो रहा है यहाँ पर मुझे बहुत खुशी हो रही है खुद ऐसा लग रहा है कि उतन भी एक पार्ट हो रहा है मीरा भाहिंदर का मैं हमेशा मेरी एक कंप्लेंट रहती थी कि मीरा उतन हमारा मीरा भाहिंदर का पार्ट नहीं है क्या यह सवाल मीरा हमेशा होता था क्यूंकि उतन में अजिब सा माहोल रहता था अजिब सा मतलब मीरा भाहिंदर में ऐसा नहीं लगता था कि आप इस बात का मुझे जवाब दीजेगा कि जिस तरह से पुलीस परशासन और मनपा परशासन मिलकर रास्ते पर उतर कर काम कर रहे हैं अवेरनेस पैदा कर रहे हैं क्या आपको नहीं लगता है कि हमारे शहर के जो नगर सेवक है जो लोग प्रतिनीदी इनकी भी जिम्मेदारी ब लाती है उनके उनके बाद होना चाहिए उनके पर विशुबास करते हैं पुबజ इसके लिए उनको चुन के लाती ہے तो अगर वो भार निकल के लोगों को विश्वास में लेके ये बताए कि कोरोना कैसे फैलता है, क्या रीजन है कोरोना फैलने का और अगर अपना टेस्ट करवाया है तो पदा चलता है कि नेगेटिव है और उसके बाद हम अमारी फामिली एक सुरक्षित हो जाती है बेसिकली वही चीज में बताना चाहूंगे कि जागरुकता ज़रूरी है और कोरोना में क्या सिम्टम्स है ये अपने ही नगर सेवक लोग अपने लोग प्रतिमीदी जो हम चुनके लाते है उन्हों न निकल के ये सब जनता में जागरुकता फैलानी चाहिए मेडम ये बताईए कि उत्तन के लिए आपको क्या और जरूरी लगता है कि यहां के निवासियों को किस तरह की सुवीदा मिलना चाहिए किस तरह से उन्हें इलाज में आसानी हो क्या लगता है आपको हानी निवासियों को सुवीदा मिलनी चाहिए कोविड सेंटर होना चाहिए इसके चलते मैंने आज एक लेटर दिया है अपने मनपा प्रसाशन को कि यहां पे बैड की सुवीदा उपलब्द होनी चाहिए कोविड सेंटर बनाना चाहिए एटलिस हंडेट बैट्स के अतों होना ही चाहिए मुझे ऐसा लगता है कि हंडेट बैट्स की सुवीदा उपलब्द करने से लोगों में एक आसानी हो जाएगी अगर कोविड पॉजिटिव निकलते हैं तो वो आसानी से अपना इलाज करवा सकेंगे उत्तन के पबलिक के लिए स्पेशली उत्तन के पबलिक को थाएंक्यू बोलती हूँ कि ओ लोग हमारे पॉलिस प्रशाशन की बात सुनके रास्ते पे ज्यादा नहीं दिखाई दे रहे सब अपने घर में सुरक्षित बैठे हैं जो बिना काम जो बाहर घुमते थे उनकी थोड़ा कम हुआ है जो पैटर्न उत्तन पॉलिस ने अपनाया है उसमें पॉलिस आने जाने वाले राहगीरों का टेस्ट करवारी है जो लोग positive पाय जा रहा है उन्हें यहीं से अस्पताल में भेजा जा रहा है और जो लोग negative है उनके वसमें अगर मास्क नहीं है या मास्क उनका खराब हो चुका है तो उन्हों लोगों को भी पॉलिस मुफत में मास्क दे रही है ये रहा यहां का उत्तन पैटन इस पैटन में इस्थानिय समाज सेवी का फिडा मोरैस ने भी पुलीस परशासन का साथ दिया है और जनता में विश्वास बलने हितू वो खुद भी यहां पर खड़ी दिखाई दे रहे हैं जो पैटन उत्तन पुलीस ने अपनाया है उस हैं और जो पॉजिट्व पाए जाते हैं उन्हें टेस्ट के दोरा नहीं मालूम पढ़ने के बाद में अस्पताल में रवाना किया जाए इस पुरे मामले से इस पुरे उत्तन पैटन से एक बात तो साफ होगी कि हमारे शहर में जो बिला वज़ा भटकने वालों की भीड़ है उस भीड़ पर पुलिस को काबू पाने से इससे अच्छा और तरीका कोई हो ही नहीं सकता जो उत्तन पुलिस ने अपनाया है उत्तन पैटन की तर्जबर हमारे मेरा भाइंदर शहर में भी कारवई होनी चाहिए ऐसी हम आशा करते हैं पुलिस आयुक तो सदानन दाते से पूरे पुलिस परशा सुन से आप देख रहें आरिप कुरिशी और साविर्शेक के साथ और रिकार्ड मेरा भाइंदर धन्यवाद